Hi, so welcome again in the Dream Team, the gateway to IIM's CAT 2023. Yes, this team is termed as Dream Team. एक ये WhatsApp क्लोज ग्रुप है जहां पे कॉमन माइंडसेट मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, उन्हें बहुत सारे कोर्सेज का एक्सेस मिलता है and they try to get 99 percentile. और ये Dream Team का क्वेश्चन नंबर 3 है। आपको कैसे Dream Team में ज्वाइन करना है मैं जस्ट आपको बताता हूँ। Myself AMIYA, people called me MBA और QUANT Guru, these are my CAT और JAT score. मैं स्टार्ट करता हूं Dream Team आखिर है क्या। अगर आपको पता है तो आप डायरेक्ट Dream Team के क्वेश्चन पे जाना, नहीं तो देख लो in a quick. Dream Team is a group of people. Last year 53 लोग Dream Team में थे, 48 people join the their dream big B schools. A group of common mind people, common goal होता है। तो जब कॉमन गोल के साथ आप काम करना स्टार्ट करते हो तो सबका एक ही एम होता है कि मुझे इतना स्कोर करना है, ड्रीम बी स्कूल में जाना है, तो उसके साथ वो अपना बेस्ट देने की कोशिश करते रहते हैं। आपके सारे डाउट्स क्लियर होते हैं। ऑलमोस्ट हम सारे मॉक्स यहाँ डिस्कस करेंगे एंड सारे टेस्ट भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे और सक्सेस हमारा पहला एम है। तो अगर हम सक्सेस के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं तो डेफिनेटली Dream Team एक प्लेटफॉर्म है जो आपको हेल्प करता है आगे बढ़ने में। आपको ऑलमोस्ट 3 प्लस क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे आउट ऑफ 20 क्वेश्चन जो पोस्ट हो रहा है। This is question number 3। दो क्वेश्चन पहले पोस्ट हो गए हैं, उसका अब नल एंड वॉइड है। आगे जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं आपको सॉल्व करने हैं। मैं आपसे क्रॉस क्वेश्चन पूछूंगा। इस वीडियो का कमेंटिंग ऑफ है तो आपको मुझको डायरेक्ट भेजना होगा सॉल्यूशन। मेरे सारे सोशल हैंडल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जनरली मैं लिंक्डइन, इंस्टा और टेलीग्राम को ही यूज करता हूं, लेकिन अगर आप लिंक्डइन और टेलीग्राम को यूज करो या व्हाट्सएप यूज करो ज्यादा बेटर होगा। Dream Team का स्मॉल फी है 499। अगर आप सारे क्वेश्चन को सॉल्व करते हो और मैं बोलता हूं now you are through with the Dream Team, आपको 499 का पेमेंट करना होगा। कैसे वो आपको बता दिया जाएगा। आप Dream Team में ज्वाइन करोगे, जहां रिवीजन होगा, डाउट्स होंगे, ग्रुप क्लियर होंगे। And these are the score of the last 2022 जो Dream Team and Maths by Amiya that is azucation पे आ रहा है। Azucation is the one of the channel जहां पे हर एक कुछ trusted, authentic and data driven होते हैं। मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूं, मैं आपको क्वेश्चन देता हूं, मैं आपको कॉन्सेप्ट देता हूं और इस चैनल पे azucation पे आप प्लेलिस्ट में जाके देखो, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्फर्मेशन, इंफॉर्मेशन एंड कॉन्सेप्ट दिख रहे होंगे। चलो स्टार्ट करते हैं Dream Team का। ये हमारा Dream Team क्वेश्चन नंबर 2 था, मैं इसका सॉल्यूशन आपको बताऊंगा। Then हम लोग Dream Team क्वेश्चन नंबर 3 को देखेंगे जिसका आंसर आपको भेजना है। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इस क्वेश्चन में क्या है, x by y, y by z, z by x का वैल्यू 10 है, ये वैल्यू दिस है, तो करना क्या है, तो हमें इसे सॉल्व करने में जो बेस्ट वे होता है, let's say x by y is equal to a, y by z is equal to b and z by x is equal to c। हमने ए बी सी प्रिज्यूम किया। अब ये जब प्रिज्यूम किया है तो इसके बाद एक आउटकम आपके पास है, a into b into c is equal to x by y, y by z and z by x, cancel out, cancel out is equal to 1। तो मेरे पास एक आउटकम है, ए बी सी का वैल्यू कितना है 1।
This is the first thing. अब मैं x by a के बदले a लिखता हूं तो फ्रॉम दिस फर्स्ट आउटकम मेरे पास एक और दूसरा क्या है, a plus b plus c is equal to 10। ये मेरा सेकंड आउटकम है। अगर यहां से ये जो इक्वल टू 4 है इसके बदले मैं y by x को लिख सकता हूं 1 by a plus 1 by b plus 1 by c is equal to 4। Take the LCM A B C, ऊपर में आपके बचेगा A B plus B C plus C A is equal to 4। यहां से क्या होगा, A B plus B C plus C A is equal to 4 A B C and A B C का वैल्यू हमारा कितना निकल के आया है, A B C is equal to 1। तो मैं A B C equal to 1 put कर दूं तो यहां से देखो आपके पास वैल्यू निकलती है A B plus B C plus C A is equal to 4। हमारे पास ये 4 डेटा आ चुका है। So we have these outcomes. अगर हम इसे गौर से देखें तो ये क्या है, x बाई वाई का होल क्यूब। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है ए क्यूब। ये सब कुछ हमारे पास आउटकम हमने प्रिज्यूम किया, सॉल्व किया। हमें निकालना है A cube plus B cube plus C cube. But अगर मैं minus three A B C extra add कर दूं तो एक फॉर्मूला क्रिएट होता है। वो क्या होता है, A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B, जिसको हम लोग लिख सकते हैं a plus b plus c का whole square minus three A B plus B C plus C A. Let's put the value. आप बोलोगे सर यहां होता है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, लेकिन हम इसे इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। A plus B plus C की वैल्यू कितनी है, 10। So this data is 10। A plus B plus C की वैल्यू कितनी है, 10 स्क्वायर माइनस 3 इंटू 4, तो ये वैल्यू कितनी आएगी, 10। 100 minus 12 is 88। This data is 88। तो ये वैल्यू आपकी कितनी हो गई, 880। और थ्री ए बी सी में अगर हम यहां पे वैल्यूज पुट करना स्टार्ट कर दे तो हमारे पास बचेगा क्या, A cube plus B cube plus C cube minus 3 का वैल्यू हमारे पास ये बचेगा। सो फाइनली हम क्या बोल सकते हैं, फाइनली हम बोल सकते हैं A cube plus B cube plus C cube is equal to 880 minus becomes 3 is 883। Which one is the answer of our question? X upon y whole cube, y upon z whole cube, z upon x whole cube. हमने ये प्रिज्यूम किया है। तो बहुत छोटे से स्टेप से ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ है। बहुत सारे लोगों ने इसका सही और गलत आंसर दोनों भेजा था। सही आंसर में भी लॉन्ग प्रोसेस अज्यूम किया था, बट अगर आप इसे ए बी सी मान के क्वेश्चन सॉल्व कर दो तो बहुत आराम से सॉल्व हो जाएगा। अगर आपको किसी भी स्टेज में प्रॉब्लम हुई तो आप वीडियो को पॉज करके रिवाइंड करके देखो। अगर इस आपके क्वेश्चन दोबारा एग्जाम में देखते हैं, मैं स्क्रीन से हट जाता हूं, तो आप एग्जाम में क्वेश्चंस आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो दिस इज द फॉर्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्म है। आंसर इज व्हाट, 883। तो जिन्होंने भी इसका आंसर सही जवाब दिया होगा विद इन द टाइम फ्रेम, उसे मैंने बोला होगा, उन्हें मैंने बोला होगा कि आपको इतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो Dream Team कैसे ज्वाइन करना है, you have to solve 3 plus questions. Dream team question number 2 का ये आंसर है। अब मैं आता हूं Dream Team क्वेश्चन नंबर 3।
If S is the set of all integers, all infinite जितने भी हो सकते हैं, that have only prime factors 2 और 5, मतलब एक नंबर्स है जिसका प्राइम फैक्टर्स ओनली 2 और 3 है, नॉट 5, 2 और 3 है, इवन नॉट द 5, नॉट 7, और बोथ दोनों हो सकते हैं। Then what is the sum of the reciprocal of all elements? For example मैंने आपको दिया है 1/3 लेना है, 1/2, 1/3, 1/4, 1/5 नहीं लिया बिकॉज 5 का प्राइम फैक्टर 2 और 3 के अलावा 5 भी होता है। 1/6 मैंने लिया, इसके प्राइम्स 2 और 3 है। 1/8 लिया, इसमें प्राइम 2 है। 1/7 नहीं लिया बिकॉज इसमें 7 था और हमें 2 और 3 के अलावा कुछ लेना है। 1/9 the 3 square prime is the 3। 1/11 में प्राइम 11 है। 1/12 में 2 और 3 ही प्राइम है, 2 स्क्वायर। 13, 14 में प्राइम 7 है। तो जितने भी नंबर्स बनते हैं जिसमें प्राइम 2 और 3 है और कुछ भी उस पर पावर हो चलेगा, का समेशन क्या है एंड इसका लास्ट डेट क्या है, टेंथ ऑफ सितंबर। बहुत बेसिक से कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन ये क्रिएट किया हुआ है। मैं चाहता हूं वीडियो को पॉज करके सोचो और इसका आंसर मेरे सोशल हैंडल पे भेजो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और लास्ट डेट क्या है, सितंबर 10th। And this could be the one of the question जो आपको ड्रीम टीम में जाने को भेज सकती है अगर क्वेश्चन नंबर 1 से हमारे साथ हैं तो। बाकी क्वेश्चन भी जस्ट आफ्टर 10th पोस्ट हो जाएगा। आप देना अपना बेस्ट, मैं दे रहा हूं अपना best, and let's crack all the examination. And at the last बोल दूं कि अगर आप किसी भी क्रैक कोर्स या किसी भी फुल कोर्स का ज्वाइन करना चाहते हो तो इस नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर दो। नंबर क्या है, 9905050159। डिस्क्रिप्शन में सारा वैल्यू दिया हुआ है, सारा नंबर्स दिया हुआ है, सारे लिंक्स दिए हुए हैं। आप वहां पे जाइए, क्वेश्चन पहले सॉल्व करके आंसर को कमेंट में पोस्ट कीजिए, नॉट कमेंट में, मुझको डीएम कीजिए और अपना बेस्ट दीजिए। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Till then, God bless you, happy learning and bye bye.